दोस्तों, एक सेंटेंस है, कहीं ना कहीं आपने पढ़ा होगा या देखा होगा, लिखा रहता है कि सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं। तो दोस्तों, आज इसी टॉपिक पे हम बात करेंगे और मेरा कंसर्न ये है कि हमें अपने लाइफ में, अपने रिश्तों के प्रति, अपने काम के प्रति हमेशा ईमानदार बने रहना चाहिए। आज नहीं तो कल उसका फल ज़रूर मिलता है। और दोस्तों, ईमानदारी का फल हमेशा मीठा होता है। दोस्तों, मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूँ, तो उस कहानी के माध्यम से आपको पता चलेगा कि ईमानदारी का फल क्या-क्या हो सकता है। दोस्तों, बहुत समय पहले की बात है, प्रतापगढ़ एक राज्य हुआ करता था और वहाँ के एक राजा थे। राजा ही बहुत अच्छे इंसान थे, अपनी प्रजा का बहुत ख्याल रखते थे, मीन्स उनको संपन्न समृद्ध जो जो भी हो कर सकते थे अपनी प्रजा के लिए करते थे और प्रजा भी उनसे बहुत खुश थी। लेकिन राजा बहुत दुखी रहा करते थे। राजा के दुखी होने का कारण था कि उनकी कोई संतान नहीं थी। संतान नहीं थी, इस वजह से राजा हमेशा चिंतित रहते थे कि मेरे बाद इस राज्य को कौन संभालेगा, क्योंकि आज के टाइम में ईमानदार और कर्तव्य करने वाले लोग बहुत ही कम होते हैं और यही चिंता राजा को सताए जा रही थी। फिर राजा ने बहुत सोचने के बाद विचार किया कि क्यों ना राज्य के ही किसी बच्चे को मैं अपना उत्तराधिकारी बना दूं कि मेरे बाद वो इस राज्य को संभाले। इस बात को लेकर उन्होंने अपने मंत्रियों, जो भी लोग थे, अधिकारीगण, उनसे विचार विमर्श किया। सबने कहा ठीक है, ये भी आइडिया अच्छा है। तो अगले दिन पूरे राज्य में अनाउंसमेंट कर दी गई कि राजा इस राज्य के किसी बच्चे को अपना उत्तराधिकारी बनाना चाहते हैं, इसीलिए सभी बच्चे कल राजा से मिलने पहुँचे। तो अगले ही दिन राज्य के जितने भी बच्चे थे वो राजा के पास पहुँच गए। राजा ने सबका स्वागत किया और राजा ने सबको एक-एक बीज दिया। राजा ने कहा कि जिसका पौधा सबसे अच्छा होगा उसको मैं राजा बनाऊंगा। और राजा ने इनको छः महीने का टाइम दिया कि हम छः महीने के बाद फिर मिलेंगे और फिर डिसाइड करेंगे कि किसका पौधा कितना अच्छा है, जिसका पौधा जितना अच्छा हो बड़ा होगा वही राजा बनेगा। सारे बच्चे चले गए, क्योंकि सारे बच्चों में राजा बनने की इच्छा थी। चले गए, सबने अपने बीज को गमलों में रोप दिया। उसमें से एक बच्चा था, गमले में बीज रोपने के बाद उसकी बहुत देखभाल करता, सेवा करता, लेकिन उसकी परेशानी ये थी कि उस बीज से कुछ निकल नहीं रहा था।
तो उसको परेशान देख के उसकी माँ ने कहा कि बेटा तुम अपना काम करो, अपने काम के प्रति ईमानदार रहो, आज नहीं तो कल इसका फल तुम्हें ज़रूर मिलेगा। ऐसे करते करते तीन तीन महीने बीत गए, कुछ भी नहीं निकला। छः महीने हो गए और फाइनली उस गमले से कुछ नहीं निकला। अब वो दिन आ गया था, सभी लोग राजा से मिलने पहुँचे। राजा ने सबका स्वागत किया। तो राजा ने देखा उसमें से एक बच्चा ऐसा भी था जिसके गमले में कुछ भी नहीं था। तो राजा ने उस बच्चे को बुलाया। ये देख के जितने भी लोग थे सभी हंसने लगे, क्योंकि सबके गमले में तो कोई ना कोई पौधा उगा था, किसी का बड़ा था, किसी का छोटा था, इनके गमले में कुछ नहीं था। तो राजा ने कहा, कृपया आप लोग हंसिए मत, मैं इनको राजा बनाऊंगा। सबकी आंखें चकित हो गई कि वह ऐसा क्यों? तो राजा ने कहा कि जो बीज मैंने दिया था वो बीज बंजर था, आप उसमें से कुछ भी कर लेते पौधा नहीं निकलता, लेकिन सबके पौधे निकले हैं, मीन्स सभी लोगों ने कुछ न कुछ झूठ किया है या गलत किया है। इस बच्चे में पौधे नहीं निकले, मीन्स इसने ईमानदारी से काम किया है। तो राजा ने उसको अपना उत्तराधिकारी का बना दिया। तो ये देखिए, इस कहानी से क्या मिलती है कि लड़का अपने काम के प्रति ईमानदार रहा तो उसका फल क्या मिला कि वो आने वाला राजा बन गया, और लोग जिन्होंने गलत तरीके से काम किया या झूठ बोला उनको कुछ नहीं मिला। लड़का परेशान भी हुआ लेकिन उसने पराजित नहीं हुआ। तो सत्य कहा गया है कि सत्य परेशान हो सकता है लेकिन पराजित नहीं। हाँ, उसका फल किसी चीज़ में जल्दी मिल जाता है, कभी-कभी लेट मिलता है, लेकिन मिलता ज़रूर है। तो उम्मीद है दोस्तों ये कहानी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you.